सियाराम बाबा का ये आश्रम आज मालवा और निमान इलाफे का लोग का प्रियतीर्थ बन गया है यहां आने वाले लोग अपने असंखे प्रशनों के साथ पहुंचते हैं बाबा मुस्कुराते हैं, कुछ कहते नहीं कौन जानता है, कष्ट में डूबे इन लोगों की मुक्ती का मार्ग बाबा मौन के पुल पर सवार होकर इश्वर तक पहुँचाते हैं बढ़ती उम्र के साथ बाबा इन दिनों तकलीफ में है पैर में एक घाव है कहने वाले कहते हैं, कि 20 सालों से ये घाव उनके शरीर का हिस्सा है बाबा और ये घाव शरीर के साथ चल रहे हैं कौन जानता है, संथ इसी तरह अपने मोक्ष का द्वार भी ढूण लेते हैं लाखों के कष्ट हरने वाले स्वयम कष्ट में हैं लेकिन जहरे पर इसका कोई जिन्द नहीं है